एक घने जंगल में कई जानवर रहते थे। उन सभी में दोस्ती और समझदारी का संबंध था। उस जंगल में एक शेर राजा था, जिसका नाम शेर सिंह था। वह बहुत ही न्यायप्रिय और दयालु था। एक दिन जंगल में एक छोटी सी चिड़िया, जिसका नाम मुनिया था, को एक सांप ने पकड़ डी डी लिया। मुनिया ने जोर जोर से चिल्लाना शुरू कर दिया। उसकी आवाज सुनकर जंगल के सभी जानवर इकट्ठा हो गए, लेकिन कोई भी सांप के पास जाने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। तभी शेर सिंह वहां आ गया। उसने सांप को डांटते हुए कहा, तुम्हें शर्म नहीं आती एक छोटे से पक्षी को सताते हुए? उसे तुरंत छोड़ दो। सांप ने डरते डरते मुनिया को छोड़ दिया। मुनिया ने शेर सिंह को धन्यवाद कहा और वहां से उड़ गई। शेर सिंह ने सभी जानवरों को सिखाया कि हमें हमेशा कमजोर और जरूरतमंदों की मदद करनी चाहिए। इस घटना के बाद जंगल के सभी जानवर और भी ज्यादा मिलजुल कर रहने लगे। उन्होंने शेर सिंह के नेतृत्व में एक खुशहाल और सुरक्षित जीवन बिताया। इस प्रकार शेर सिंह की दयालुता और न्यायप्रियता की कहानियां जंगल में प्रसिद्ध हो गईं।